आंटी स्पोर्ट्स ने निकाल दी है अपने एक और नए गेमिंग हेडफोन्स जो की टार्गेट करते हैं बजट गेमर्स को तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग देखने वाले हैं आंटी स्पोर्ट्स के H580 गेमिंग हेडफोन्स को कि क्या ये हेडफोन आपको लेने चाहिए या फरने इसकी क्वालिटी के बारे में बात करेंगे इसके माइक टेस्ट के बारे में बात करेंगे और एंड में जानेंगे, अच्छा इसकी प्राइज में आप लोगो बता है तो बहुत ही सस्ता है और सिर्फ हजार रुपे का हेड़फोन है ये, ट्रिपल नाइन जो है वो इसकी प्राइज है बास करेंगे इस वीडियो में हर एक चीज़ के बार में तो और वीडियो को एंड तक देखते रहना गजार बने से पहले चैनल को कर लेना सबस्क्रेब क्योंके हम कुछ ऐसी कमाल की वीडियो जार बनाते रहते हैं एंड साती सात उस बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी जरूर से दबा देना एंड दबाकियार ओल के उपर कर देना ताकि हमारी हर एक वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो आपको फटाबट से आर मिलती रहे हैं सौफ्ट इयर पैड यहां पर लेकिए हैं डीप बेस यहां पर में इंचन्ड है तो यह सारी चीज़ें हम लोग यहां पर चेक आउट करने वाले हैं इसके अंदर में दुबारत से आपको यहां पर अन्बोक्स करके दिखा रहा हूँ तो यहां पर कुछ थोड़ा बहुत हमें पेपर वर्क देखने को मिल जाता है साथी साथ हमारे हेडफोन मिल जाते हैं तो इसको तो मैं यहां पर साइड में रख देता हूँ डिरेक्ट ल क्वालिटी की बारे में बात करूं तो यहां पर हम लोगों को ब्रेड़ केबल तो नहीं मिलती बट हाँ फिर भी स्टिल ठीक है केबल बहुत जादा बुरी भी नहीं है वहला ठीक ठाक आपका काम यहां पर चलवा देगी अब गाईस देखो इस इसकी LED lights जो है उसको light up करना यहां पर अगर आपको इसकी lights चाहिए तो आप इसको यहां पर लगा सकते हो बाकि अगर आपको इसके अंदर जो lighting वगिरा ओफ करनी है तो आप इसको अटा दो डिरेक्ली इसके तुरू चलाओगे तो आपके headphones के अंदर आवाज आती रहेगी बस काफी जादा light weight है मतलब बिल्कुल भी भारी महसूस नहीं हो रहे बहुत ही जादा light weight है या तो कहलो कि पूरी की पूरी plastic build मिलती है तो उसकी वेज़े से जो इसका weight है वो काफी कम यहां पर हो जाता है और अच्छी तरीकी से वैसे adjust हो गए है ठीक है उपर वाला जो band है वो काफी अच्छा है मतलब मैंने दूसरे ऐसे headphone देखे हैं जिसके अंदर इतना अच्छा comfort हमें यहां पर देखने को मिल रहा है ठीक है पहले वाले guess करके बताओ कि वो कौन से वाले मैंने को पहले इसके उपर वीडियो बनाई थी ठीक है और यहां पर आप लोग इसका headband देखने को मिल जाता है तो अगर आपको इसकी volume को adjust करना है तो आप directly इस wheel के through यहां पर इसकी volume को adjust कर सकते हो बात करें गारे में ओवराल यह कैसे लगते है headphones यार देखने में तो इसके अंदर जो हमें design यहां पर देखने को मिल रहा है वो काफी unique सा है त्योंकि मैं कहना चां दोनों ही तरफ इधर भी और इधर भी साथी साथ इसकी जो lighting effects है effects तो कुछ भी नहीं है बस खाली आपको इसके अंदर यहां पर एक rainbow kind of RGBC है वो कुछ आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी blue, green, red ठेक है कुछ इस तरीके सी है जिसको कि आप लोग यहां पर change नहीं कर सक जो कि इस headphone के अंदर हमें देखने को मिल जाता है और इसका जो output है वो आपको कैसा लग रहा है यानि कि इसकी quality है वो कैसी लग रही है मुझे comment section के अंदर जरूर बताना मैंने वैसे सुनके देगी ती अलग से मेरे को तो काफी ठीक ठाक सी यहां पर लग रही थी अब guys हम लोग बात कर लेते हैं इन headphones के sound output के बारे में कि sound quality जो है overall ये headphones हमको 1000 रुपे के साब से कैसे offer यहां पर करा देते हैं देखो भाई इसकी उपर मैंने music सुनके देखा साथ इसकी उपर मैंने gaming करके देखी तो music के अंदर मैं आप लोग को सबसे पहले यहां पर अपना जो आपको overall vocals देखने को मिलते हैं वो थोड़ी से कम clear लगते हैं बाकि overall music अगर इसके उपर आप लोग सुनोगे तो काफी ठीट ठाग आपको जो experience यहां पर रहने वाला है बागे guys अब हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं gaming के बारे में जिसके हिसाब से इन headphones को specially यहां पर बनाया गया है तो gaming के अंदर भी मेरा experience यहां पर रहना overall वो काफी decent रहा इसके अंदर जैसे कि अगर आप for example यहां पर FPS games खेलते हो ठीक है तो इसके अंदर आपको क्या होता है कि आपको नपने enemy track करना होता है कि कौन सी direction से आ रहा है कितनी दूर से आ रहा है intensity आपको यहां प track कर पा रहा था मैंने Valorant का death match यहां पर खेल के देखा तो अच्छी तरीके से मैं यहां पर track कर पा रहा था ठीक है साथ ही साथ यहां पर जो base इसके अंदर हमें थोड़ी अच्छी कासी देखने को मिलते है तो जो gunshots वगरा है न उसके अंदर जो experience है फो थोड़ा सा यहां पर जो अच्छा यहां पर हो जाता है overall इस वीडियो को sum up करते हूं मैं यह कहना चाहता हूं कि 1000 रुपे के साबसे यह जो headphones आपको value offer कर रहे है न वो काफी अच्छी offer कर रहे है और इन headphones के अंदर अगर आप लोग interested हो तो इनको buy करने की जो link है वो मैं आप लोगो देदूँ के अंदर जाके आप लोग वहाँ से directly इनको purchase कर सकते हो तो यही थी आर वीडियो anti sports के h580 headphones की जिसके अंदर मैं आपको अच्छी तरिके से बताया है कि इसकी sound quality कैसी है बगरा गया है सब कुछ comfort भी काफी ठीक ठाक सा है 1000 रुपे के साब से जो यह value हमको यहां पर offer कर रहे है वो काफी अच्छी हो जाती है जाके definitely आप लोग इसको purchase कर सकते हो अगर बहुत जादा budget नहीं है सस्ते में रेके headphone लेना चाहते हो तो जाके purchase कर सकते हो link आप लोग को इन headphones की मिल जाएगी description के अंदर तो आज किस वीडियो के अंदर बस इतना ही ठीक है मिलेंगे एक और नए नए वीडियो के अंदर एक और नए कमाल की product के साथ में अब तक के लिए आर